So as we know, HyperOS 2.2 animations को यहाँ पे improve करने वाला है So वो किस तरीके से animations को improve करेगा क्योंकि यहाँ पे HyperOS के multiple updates के साथ अबे animations में पहुत सारे major changes already यहाँ पे देखने के लिए मिल चुके है जो कि यहाँ पे multiple animations को support करते हैं और यह animations हमारी totally smooth भी हमें देखने के लिए मिल जाती है So अब यहाँ पे जो animations है इनमें यहाँ पे शो में किस तरीके से change कर सकता है यह मैं आपको शोग कर देता हूँ HyperOS 2.2 major upgrade में So आपको simply settings में जाना है Settings में आपको home screen में एक option देखने के लिए मिला था animation speed So यह animation speed के हिसाब से आप अपने device की icons, animations, home screen animations को totally change कर सकते हैं यानि कि थोड़ा बहुत change उसमें आप easily कर सकते हैं Relaxed, balanced and fast की helps है So यह 3 options हमारे बहुत पहले ही launch हो चुके थे और इनसे पहले कुछ और यहाँ पे इनको नाम दिया गया था और इनके renaming यहाँ पे 2-3 updates के बाद कर दी गई थी So अप यहाँ पे श्वामी को animation speed में कुछ major changes Hyper-Watch 2.0 में करने चाहिए और वो यहाँ पे कर भी सकता है क्योंकि Hyper-Watch 2.0 में यह खा गया है कि animations को totally smooth किया जाएगा और उन पे हमें बहुत लॉग time से work कर रहे हैं कि हम animations को और भी जादा smooth and animate यहाँ पे कैसे कर सके हैं So animation speed में हमें major changes Hyper-Watch 2.0 में देखने के लिए मिल सकते हैं So are you excited for the new animation speed in Hyper-Watch 2.0 Comment now and subscribe now कर दो कर दो दो कि नहाँ आएगा है